हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रतिमा यूनिक डायरी में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शटतिला एकादशी अर्थात माघ एकादशी के बारे में संपूर्ण जानकारी देने की पूरी कोशिश की गई है। तो सबसे पहले बात करते हैं शटतिला एकादशी कब है 2023 में। तो माघ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को, तिथि को शटतिला एकादशी व्रत रखा जाता है। इस दिन जो भी भक्त भगवान विष्णु के लिए व्रत रखते हैं उनके जीवन में भी कोई कष्ट और रोग नहीं रहता है। इसकी शुरुआत होगी 17 जनवरी 2023 को शाम छः बजकर पाँच मिनट पर और समापन होगा 18 जनवरी चार बजकर तीन मिनट पर। पर उदया तिथि 18 तारीख को पड़ रही है, इसलिए उदया तिथि के अनुसार शटतिला एकादशी के व्रत 18 जनवरी को रखा जाएगा। दोस्तों, अतः शटतिला एकादशी व्रत 18 जनवरी को और जो पारण व्रत का किया जाएगा वो 19 जनवरी को किया जाएगा। समय है सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से नौ बजकर उनतीस मिनट तक ये पारण का मुहूर्त रहेगा। अब आ जाते हैं शटतिला एकादशी का महत्व क्या है। दोस्तों, जो भी व्यक्ति इस दिन भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करता है सभी पापों से मुक्ति मिलती है। इस दिन तिल का दान सबसे बड़ा शुभ माना जाता है। जो भी इंसान ये व्रत करता है उसके घर में सुख शांति का वास होता है, भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है, साथ ही इंसान को मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसमें भगवान विष्णु को तिल का भोग लगाया जाता है। ऐसा माना जाता है इस दिन तिल का दान करने से स्वर्ग की प्राप्ति होती है। इस दिन जो व्यक्ति जितना तिल दान करता है उसे उतने हजार वर्ष तक स्वर्ग में स्थान प्राप्त होता है। इस दिन तिल का उपयोग करने से धन की कमी नहीं होती है। इस दिन किसी भी रूप में तिल का उपयोग जरूर करना चाहिए। आप तिल के जल से स्नान, तिल दान, तिल का सेवन, तिल अर्पण या फिर तिल का प्रसाद, तिल से हवन आदि के रूप में तिल का उपयोग कर सकते हैं। शटतिला एकादशी की पूजा की विधि क्या है? कुछ इस प्रकार। शटतिला एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें, अर्थात 18 जनवरी के दिन। उसके बाद भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प लेना है। भगवान विष्णु की प्रतिमा या तस्वीर को स्थापित करिए, उस पर गंगा जल में तिल मिलाकर तस्वीर पर छींटे दें और उन्हें पुष्प, दीप आदि अर्पित करें। उसके बाद भगवान श्री विष्णु का सहस्त्रनाम पाठ करें और आरती उतारें। उसके बाद भगवान विष्णु को तिल का भोग लगाएं। इस दिन व्रत रखने के बाद रात को भगवान विष्णु की आराधना करें, साथ ही रात्रि में जागरण और हवन करें। इसके बाद द्वादशी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान के बाद भगवान विष्णु को भोग लगाएं। पंडितों को भोजन कराने के बाद स्वयं अन्न ग्रहण करें। मान्यता है कि माघ मास में जितना तिल का दान करेंगे उतने हजारों सालों तक आपको स्वर्ग में रहने का अवसर प्राप्त होगा। तो ये विधि है जो कि आपको करनी है और द्वादशी के दिन उसका पारण करना है ब्राह्मणों को भोजन करवाने के बाद। शटतिला एकादशी नाम में तिल आ रहा है तो तिल का महत्व क्या है, तिल का उपयोग कैसे क्या करना है? तो दोस्तों छह तरीके से तिल का प्रयोग इस दिन किया जाता है। क्या जैसे तिल का स्नान, तिल का उपटन लगाना, तिल से हवन और तर्पण करना, भोजन में तिल का इस्तेमाल करना और तिल का दान करना।
शटतिला एकादशी पर तिल का दान दान करना शुभ माना जाता है। एकादशी के दिन दो रंग की चीज़ों का दान करना अच्छा होता है। इस दिन काले तिल और पीली चीज़ें आपको दान करनी चाहिए। भगवान विष्णु को पीला रंग पसंद है, इसलिए पीले रंग के फूल चढ़ाने चाहिए, पीले रंग के कपड़े अर्पित करें और पीली मिठाई का भोग लगाएं। पूजा के बाद इन चीज़ों को किसी ब्राह्मण या ज़रूरतमंद को दान कर दें। इस दिन काले तिल का तिल का दान करने का भी महत्व है। इससे भगवान विष्णु की कृपा बनी रहती है और हमको पापों से मुक्ति मिल जाती है। इस एकादशी पर तिल का प्रयोग कैसे करना चाहिए? तिल का प्रयोग करने से पुण्य कर्म भी बढ़ते हैं और इसके साथ साथ तिल का उपयोग और दान का फल स्वर्ग में भी प्राप्त होता है। इस एकादशी पर सुबह तिल का उपटन लगाकर या जल में तिल मिलाकर स्नान करना चाहिए। दूसरा, पूजा में भगवान को तिल से बने भोग अर्पित करना चाहिए। तिल से हवन करना चाहिए। गरीब और ज़रूरतमंदों में इस दिन तिल का दान करें। जल में तिल डालकर पिएं। तिल के लड्डू या फिर तिल से अपने व्यंजन पकाएं। इस तरह से आप तिल का उपयोग इस दिन कर सकते हैं। शटतिला एकादशी के दिन क्या करें और क्या चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए? अपनी इंद्रियों को वश में करके काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, अहंकार से दूर रहना चाहिए। इस दिन पुष्य नक्षत्र में गोबर, कपास, तिल मिलाकर उपले बनाएं और इससे 108 बार हवन करें। एकादशी के दिन उपवास और हवन करें। रात्रि जागरण कर भगवान का भजन करें। इस दिन भगवान विष्णु को पेठा, नारियल, सीताफल या सुपारी सहित अर्घ देकर स्तुति करें। अगले दिन धूप, दीप, नैवेद्य से भगवान विष्णु की पूजा कर खिचड़ी का भोग लगाना चाहिए। इस दिन आपको कौन से काम नहीं करने चाहिए? अगर आप व्रत नहीं भी रखते हैं तो आपको चावल और बैगन का सेवन नहीं करें। इस दिन मांसाहार और शराब नशीले पदार्थों से दूरी बनाए रखें। इस एकादशी पर शहद और मसूर की दाल का सेवन भी वर्जित माना गया है। व्रत रखने वालों को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इस दिन बिस्तर पर ना सोएं, जमीन पर अगर सोएं तो बहुत ही बेहतर है। शटतिला एकादशी में किन नियमों का पालन करना चाहिए, अर्थात किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए? षटतिला व्रत रखने से व्रतधारी के जीवन से दुर्भाग्य, दरिद्रता, अनेक प्रकार के कष्ट दूर होते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसके नियम कुछ इस प्रकार हैं। इस एकादशी का व्रत प्रारंभ माघ कृष्ण दशमी के दिन से ही शुरू हो जाता है, जो पारण के समय तक रहता है। अर्थात अगर आपको 18 जनवरी का व्रत है तो 17 जनवरी की शाम से व्रत शुरू हो जाएगा। एकादशी पर स्नान आदि तथा दैनिक नित्य क्रिया से निवृत्त होकर सब देवताओं के देव श्री भगवान विष्णु का पूजन करें और एकादशी व्रत का संकल्प लें। इस दिन लकड़ी का दातुन नहीं करना चाहिए। किसी भी रूप में चावल ग्रहण नहीं किया जाता है। पूर्णतः ब्रह्मचर्य का पालन करें। इस दिन तुलसी को जल अर्पित नहीं करना चाहिए, ना ही उसे छूना चाहिए। इस दिन प्याज, लहसुन, मसूर की दाल, गाजर, शलजम, गोभी, पालक आदि का भी सेवन नहीं करते हैं। इस दिन झाड़ू और पोछा लगाने से बचना चाहिए, क्योंकि चींटी जैसे छोटे छोटे जो जीव हैं उनकी हत्या का दोष लगता है। इस दिन खासकर बाल भी नहीं कटवाना चाहिए। इस दिन तिल स्नान, तिल का उपटन, तिल का हवन, तिल का तर्पण, तिल का भोजन और तिल का दान, छह प्रकार के प्रयोग से यह शटतिला एकादशी कहलाती है। इसका बहुत पुण्य प्राप्त होता है।
शटतिला एकादशी के दिन आपको किन उपायों को करना है जिससे सुख समृद्धि में वृद्धि होगी। सबसे पहले तो इस दिन तिल का दान करने से जातक को स्वर्गलोक में स्थान प्राप्त होता है। इस दिन तिल और गुड़ से बने ग्यारह लड्डू गरीबों को दान करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। एकादशी पर जल में तिल डालकर माता तुलसी को अर्पित करें। इसके साथ ही जल में तुलसी के पत्ते डालकर पूरे घर में छिड़काव करें। मानते हैं कि इस उपाय को करने से घर की नकारात्मकता नाश का नाश हो जाता है और सकारात्मकता का संचार होता है, यानी नेगेटिव एनर्जी का नाश होता है। इसके साथ साथ और उपाय भी हैं, जैसे पहला है तिल से स्नान। तिल से स्नान करने से भगवान विष्णु का पूजन करने से दुर्भाग्य का नाश होता है। दूसरा है तिल का उपटन। इस दिन तिल का उपटन लगाया जाता है, इससे शरीर के सभी रोग दोष दूर हो जाते हैं और सर्दी के से जुड़े जो भी विकार है, समस्या है, उनका वो भी समाप्त हो जाते हैं। इसके साथ तीसरा है तिल का हवन। इस दिन तिल से हवन किया जाता है। इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए पांच मुट्ठी तिल से हवन करना चाहिए। ऐसा करने से श्री हरि भगवान विष्णु मनोवांछित फल प्रदान करते हैं। चौथा उपाय होता है तिल से तर्पण। तिल को मोक्षदायक माना गया है। गरुड़ पुराण में तिल से तर्पण के महत्व का वर्णन मिलता है। इस दिन शटतिला एकादशी के दिन पितरों की आत्मा की शांति के लिए तिल से तर्पण किया जाता है। इससे पितर प्रसन्न होते हैं और पूरे परिवार को आशीर्वाद देते हैं। पांचवा है तिल का भोजन। इस दिन तिल युक्त भोजन बनाकर भगवान विष्णु माता लक्ष्मी को भोग लगाकर उसका सेवन करें। ऐसा करने से घर में धन धान्य का आगमन होता है और माता लक्ष्मी का सदा वास बना रहता है। तिल का दान। इस माघ माह यानी षटतिला एकादशी के दिन तिल का दान स्वर्ग की प्राप्ति होती है। ऐसा उल्लेख है कि जो व्यक्ति माघ माह में षटतिला एकादशी के दिन जितने तिल का दान करता है वो उतने हजार वर्षों तक स्वर्ग में रहता है। दोस्तों, ये थी षटतिला एकादशी से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी। कब है, क्या महत्व है, क्या करना है और क्या नहीं करना है, क्या पूजाविधि है, संपूर्ण जानकारी दी गई है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। आप सभी को शटतिला एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं।